स्केलर वेक्टर की एग्जाम्पल कैसे देखी जाती है मैं आपको अभी दिखाता हूँ, गौर कीजिएगा, आपको समझ आ जाएगी कि एक वेक्टर जब अपनी जगह से बड़ा छोटा या मॉडिफाई डिफरेंट वेज में हो जाए उसको हम स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करके उसको स्केल्ड वेक्टर बोला जाता है। मिसाल के तौर पे ये मेरे पास एक वेक्टर है वन वन का, ठीक है, ठीक है, और एक मेरे पास वेक्टर है टू वन का विच गोज लाइक दिस। ये टू वन का वेक्टर है, ये वाला टू वन। अब अगर मैंने इसको स्केल करना है, दो गुना करना है, तो मैं टू वन को टू के साथ मल्टीप्लाई कर दूंगा। अगर मैं वैसे इसको मल्टीप्लाई करूं तो ये आएगा चार और दो। अब देखिएगा, अब मैं इसी को चार, ये चार आ गया, और अगर मैं यहां पे टू वन के साथ अगर इसको देखा जाए, चार मेरे पास ये आ गया और ये मेरे पास एक की बजाय दो आ जाएगा यहां पे, तो ये बड़ा होके यहां पे इसका पॉइंट आएगा विच इज एक्चुअली द दो गुना ऑफ द सेम वेक्टर, दो गुना हो गया वो वेक्टर, ठीक है। तो इसका मतलब लिटरल यही है कि जब आप दो चीज़ों को, दो एक वेक्टर को किसी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वो दो गुना हो गया। अगर मैं इसी को आधा करता, यानी कि दो एक को पॉइंट फाइव के साथ या किसी और नंबर के साथ मैं मल्टीप्लाई करता, तो ये मेरे पास क्या आ जाना था, इसका भी आधा हो जाना था, ठीक है। सो यूजुअली क्या होता है कि जब भी आप किसी स्केलर के साथ इसे मल्टीप्लाई, किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, वो वेक्टर स्केल्ड हो जाता है। अगर मैं इसको माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई करता, बल्कि अगर इसको मैं माइनस वन के साथ करता तो सिर्फ इसकी डायरेक्शन चेंज होनी थी, ठीक है, दिस वन हो जानी थी। अगर मैं माइनस टू के साथ करता तो पहले इसने फ्लिप करना था, फिर उस साइड में बड़ा होना था, ठीक है। इसको अब मैथमेटिकली हम देखते हैं कि आपके पास कोई भी वेक्टर है जिसकी क्वांटिटी है एक और दो, आप इसको जब स्केल करते हैं, स्केल करने का मतलब है आप किसी स्केलर क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। Scalar quantity is nothing but only the integer, जो नेगेटिव वन भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव में भी हो सकता है, पॉजिटिव में भी हो सकता है, और हमारे पास जीरो भी हो सकता है। It depends on the scenario. खैर, स्केलर हमारे पास ये हो गया। अगर मैं वन बाय टू का एक वेक्टर ड्रॉ करूं तो मेरे पास ये आता है वन और टू, यहां पे आता है मेरे पास एक वेक्टर, ठीक है। अब जैसे मैं इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करता हूं तो मैथमेटिकली क्या होगा, minus one minus one minus one आ गया, minus one multiplied by two minus two, तो ये मेरे पास स्केल्ड आ जाएगा minus one and minus two. तो ये माइनस वन है, ये माइनस टू। तो आप अगर गौर करें तो वही आपके पास रिवर्स नहीं हो गया। अगर आप गौर करें, मैं इसको रेड के साथ अगर ड्रॉ करूं तो वही वेक्टर आपके पास रिवर्स हो गया, ठीक है। तो माइनस वन के साथ करने से वो रिवर्स हो गया। अगर मैं इसी को माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई करता, यानी कि वन और टू को माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई करता, तो आंसर था माइनस टू। पहले इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, फिर इसको इसके साथ, तो ये मेरे पास आ जाता है ये आ जाएगा माइनस फोर, यानी कि minus two and minus four. अगर मैं देखूं तो ये मेरे पास माइनस टू आ गया और यहाँ पे करके मेरे पास माइनस फोर होगा, which gives me around here the quantity. तो मैं अगर उसको दोबारा से ड्रॉ करूं तो ये बेसिकली फ्लिप होके डबल हो गया, यानी कि दूसरी डायरेक्शन में माइनस टू हो गया। तो स्केलर क्या होते हैं, आप जब भी किसी वेक्टर को किसी चीज़ के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वो आपके पास स्केल्ड वेक्टर आ जाता है, ठीक है। तो आपके पास जो स्केल्ड वेक्टर होगा वो बेसिकली किसी चीज़ के साथ मल्टीप्लाई करके फिर आ रहा होता है, इसको बोलते हैं स्केलर वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर बेसिकली क्या है, यूनिट वेक्टर कोई भी एक बेसिस वेक्टर है, इसको बेसिस वेक्टर भी बोलते हैं, जिसकी क्वांटिटी वन वन भी हो सकती है और इससे ज़्यादा भी हो सकती है। बेसिस का मतलब जहां से आपने स्टार्ट किया है, जहां से आपने स्टार्ट किया है वहां से क्वांटिटी स्टार्ट करें और फिर हर जो भी वेक्टर होगा वो बेसिकली आपके यूनिट vectors के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी कि ये जो है ये स्केलर नंबर्स हैं जो यूनिट vectors के साथ मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। सो यूजुअली vectors जो हैं these are nothing but a multiplication towards the unit vector. आप यूनिट vectors को जब मल्टीप्लाई करते हैं नंबर्स के साथ या स्केलर क्वांटिटीज हैं ये वो वाली जो मल्टीप्लाई होती है यूनिट वेक्टर के साथ, तो vectors को और भी अच्छे डिटेल में आपको समझ आ गई होगी। I know these concepts take a time और इसको समझने के लिए थोड़ा सा वक्त लगता है, लेकिन आपको सिंपल अल्फाज के अंदर इस वजह से बताया जा रहा है ताकि आप, आप, आपको कोई मसला ना हो सीखने के लिए। ओके, यूनिट वेक्टर का एक और नाम है जिन्हें बेसिस vectors बोलते हैं। बेसिस vectors मतलब जहां से आपने अपना सारा निज़ाम में अलजबरा, लीनियर अलजबरा, एम ही लफ्ज़ बना लिया मैंने, वो स्टार्ट करना है, यानी कि लीनियर अलजबरा जहां से आपने vectors को स्टार्ट करना है, ठीक है। अब आपको क्या क्या समझ आ गई, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, vectors, वेक्टर जहां पे होते हैं उनके स्केलर क्वांटिटीज, वेक्टर को मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है, मत-, मतलब स्केलर क्वांटिटीज के साथ मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है। अब अगले लेक्चर में हमने क्या देखना है, वेक्टर एडिशन।